Hello friends, welcome back to our channel. आप लोग सब कैसे हो? आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं एक नए दिन में फिर से एक नई रेसिपी के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ आटे की पूड़ियाँ। जी सुनने में थोड़ा अजीब लगता है कि पूरी किसको बनाने नहीं आती है, बट जो फ्रेशर्स है, जो अभी नया नया कुकिंग सीख रहे हैं, उनके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि एकदम ये घरेलू पद्धति में मैं बनाऊँगी। तो जिसके लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम आटा ले लिया है, उसको मैंने अच्छे से छलनी से छान लिया है, चाल लिया है। उसके बाद मैंने इसमें डाला अजवाइन। देखिए फ्रेंड्स, ये इजीली किसी भी ग्रॉसरी शॉप में अवेलेबल हो जाता है। आप अगर पाँच रुपए के अजवाइन भी लोगे तो बहुत ज़्यादा मिल जाता है। या उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला काला जीरा या कलौंजी भी इसे बोलते हैं। और फिर मैंने इसमें डाला नमक। मेरा यहाँ 500 ग्राम आटा, इसलिए मैंने उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे मेज़रमेंट लिया है। आप अपना क्वांटिटी के अकॉर्डिंग देख लीजिए। अब मैंने यहाँ मोयम के लिए डाला है रिफाइंड ऑयल। आप इसके जगह में फ्रेंड्स घी या बटर का भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए इसको पहले मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। और फ्रेंड्स इसको तब तक मिक्स करना है और जब तक कि ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए। और इसको चेक करने का है, देखिए इस टाइप से, जैसे मैं मुट्ठी बना रही हूँ तो ये पूरा मेरे मुट्ठी में आ जा रहा है, बट ज़रा भी भुरभुरा नहीं है। इसका मतलब है कि मोयम मेरा अच्छे से मिक्स हो चुका है। जितना ज़्यादा मिक्स कीजिएगा उतना ज़्यादा ये सॉफ्ट होगा। देखिए यहाँ भी मेरा जो है एकदम बन जा रहा है लड्डू के टाइप से। तो अब चलिए तब अब इसमें डालेंगे पानी। पानी मैंने यहाँ कच्चा पानी नहीं लिया है, मैंने इसको बॉईल कर लिया है, मतलब गुनगुना पानी लिया है। आप बहुत ज़्यादा गर्म पानी भी ना लें, नहीं तो डो बहुत टाइट हो जाएगा, और बहुत ज़्यादा ठंड भी ना लें, उससे क्या है कि पूरियाँ बहुत टाइम तक सॉफ्ट नहीं रहेगी। तो मैंने यहाँ पे मीडियम एकदम हाथ में मैं सह पाऊँ इस टाइप से गुनगुना पानी लिया है। आप आटा या मैदा किसी को भी गुनगुना पानी से आप अगर डो रेडी करते हो तो वो बहुत टाइम तक सॉफ्ट रहता है। तो चलिए देखिए मेरा धीरे धीरे, और पानी एक बार में नहीं देना, हल्का हल्का पानी देके मैंने एक डो रेडी कर लिया है। देखिए अब इसको रेस्ट पे रख देंगे मिनिमम फिफ्टीन मिनट्स। तो मैंने यहाँ पे थर्टी मिनट्स के लिए रखा है क्योंकि मेरे पास थर्टी मिनट्स हाथ में टाइम है, और अब थर्टी मिनट्स हो चुके थे। चलिए देखते हैं। देखिए ये थोड़ा सा फुल भी गया है, देखिए बहुत सॉफ्ट दिख रहा है। तो इस टाइप से आपको डो रेडी करना। मैंने यहाँ चढ़ा दिया है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने दे दिया है रिफाइंड ऑयल, और मैंने पूरियाँ भी बेल कर रखा हुआ है। मुझे थोड़ा बड़े साइज़ की पूरियाँ पसंद है तो मैं यहाँ थोड़ा बड़े साइज़ की बनाई हूँ। तो चलिए फिर दे देते हैं कढ़ाई में पूरियाँ, और हल्का हल्का गर्म तेल जैसे ही पूरी के ऊपर में मैंने दिया, देखिए मेरा जो पूरी है वो एकदम फुल के देखिए मेरा पूरी जो है पूरा अच्छे से फूल गया। और यहाँ फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिए, मैं यहाँ बहुत कम ऑयल दी हूँ कढ़ाई में। जनरली लोग पूरी तलने के लिए बहुत ज़्यादा ऑयल देते हैं, बट मैं देखिए कम तेल में ही मेरी जो पूड़ियाँ है कितनी सुंदर फूल चुकी हैं। और मैंने थोड़ा यहाँ, मुझे गोल्डन ज़्यादा पसंद है तो मैंने इसको गोल्डन ज़्यादा किया है। आपको अगर थोड़ा वाइट पसंद है तो आप इसे थोड़ा और पहले निकाल लें। तो चलिए देखिए ये मेरा एकदम क्रंची yummy लजीज मेरा दिख रहा है पूड़ी। इसको आप आलू दम, आलू मटर की सब्ज़ी या चने की दाल या किसी से भी आप इसे सर्व करें, बहुत ही ये लजीज लगता है खाने में। और बहुत टाइम तक आप इसे दो चार दिन जितने दिन भी रखोगे ये बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट रहता है। तो फिर मिलते हैं एक नई दिन में, नई सुबह में, नई रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye, thanks for watching.